आइए चलते हैं, देखते हैं इस नई कहानी में क्या होता है। ये कहानी एक बिल्ली की और एक क्राउन प्रिंस की है। इस कहानी में बिल्ली जो है वो एक वुमेन है जो कि बाद में किसी वजह से बिल्ली में बदल जाती है। चलिए आगे की कहानी सुनते हैं। ये क्या हुआ? मैं कहाँ हूँ? मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। आज क्राउन प्रिंस कुछ अलग से दिख रहे हैं। इतने समय के बाद उन्हें देखा है। कोई भी माता पिता अपने बच्चे का बुरा नहीं सोचते। बाद में ये क्राउन प्रिंस ही एम्बरन बनेंगे, क्योंकि वो तो एक लौता बच्चा है महाराज का। लेकिन जो महाराज हैं वो उन्हें अलग ही तरीके का प्यार दे रहे हैं, बड़ी सख्ती से उनसे पेश आते हैं। हरमपित एम्पायर, खैर जाने दो। प्रिंस काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, उनकी हाइट भी काफ़ी है। काश की क्वीन एलिसा ये देख पाती। क्या उन्होंने ये कहा कि क्वीन एलिसा, मुझे याद है कि ये सारे लोग तो नॉवल में थे जो मैं पढ़ रही थी। जिस टक्कर जिस ट्रक ने मुझे टक्कर मारी थी वो पुनर्जन्म वाला ही ट्रक होगा, क्योंकि मैं तो सिर्फ एक बिल्ली को बचा रही थी। शायद ये बिल्ली मेरे लिए कुछ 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 गुड लक लाई हो। अब मेरी लाइफ बदल गई है, मुझे नया लाइफ मिला है। पुराना लाइफ बहुत टफ था, शायद ये वाला अच्छा होगा। पर मैं मरने के बाद बनी ही क्या हूँ? क्या मैं किसी अधिकारी की बेटी हूँ, किसी राजा की बेटी हूँ, या कोई बहुत ही महान हस्ती हूँ? पर ये क्या, मेरे पैरों में इतने फर क्यों हैं? अब समझ में आया कि मैं इंसान नहीं बल्कि बिल्ली के रूप में जन्म ले ली हूँ। मेरे पुराने लाइफ में बिल्ली को बहुत ही क्यूट माना जाता था। सब लोग बिल्ली को बहुत पसंद करते थे। वहाँ की स्थिति अलग थी, लेकिन यहाँ की स्थिति बहुत ही अलग है। यहाँ सब बिल्ली से डरते हैं। इनका मानना है कि बिल्ली अशुभ है और साथ ही साथ इनके साम्राज्य का नाश भी बिल्ली ही करेगी। मैं ऐसा सोच ही रही थी कि किसी ने मुझे उठा लिया। क्या ये इंसान मुझे मार देगा? सच में मैं सिर्फ एक बिल्ली हूँ बाहर से, लेकिन अंदर से तो मैं एक इंसान हूँ। क्या क्राउन प्रिंस आप मुझे छोड़ सकते हैं? बिल्ली ये सब अपने मन में ही सोच रही होती है। तभी क्राउन प्रिंस के कुछ अधिकारी उनसे कहते हैं कि प्रिंस क्या हुआ? प्रिंस कहते हैं कुछ नहीं, आज और हंटिंग करने का मन नहीं है, अब हमें शायद चलना चाहिए। तभी मैं अपने मन में सोच रही थी कि क्या पता इस प्रिंस ने मुझे उठा तो लिया है, लेकिन क्या ये मुझे कहीं छोड़ देगा या मार देगा। प्रिंस अपने घर मुझे ले जाता है और कहता है रोल ओवर, मेरी उंगली को बाट काटो। ये देख के मुझे लगता है कि शायद इसी वजह से ये मुझे मारना चाहता होगा कि मैं इसे काटूंगी और ये फिर मुझे मार देगा। किस क्राउन प्रिंस ने ऐसा लगता है कहा था कि ये मुझे बहुत सुंदर है या इसने मुझे देखा है करके। क्राउन प्रिंस ने लेकिन कभी भी किसी बिल्ली को देखा नहीं होता है और क्राउन प्रिंस सोच रहा होता है कि ये बिल्ली मेरी भाषा कैसे समझ रही है।
क्राउन प्रिंस को समझ नहीं आता है कि वह बिल्ली को खाने में क्या दे, तो वो सोचता है मैं इस चीज़ को खाने में क्या दूं। तब बिल्ली सोचती है कि ये मुझे चीज़ क्यों बुला रहा है। इस क्राउन प्रिंस की उम्र अठारह और उन्नीस के बीच की लग रही होती है। तभी मुझे याद है कि बहुत जल्द ही ये अपने पिता की गद्दी पे बैठेंगे। नॉवल में आगे, नॉवल के अनुसार इसमें लिखा गया था कि क्राउन प्रिंस अपने पिता की जगह ले लेंगे। तभी क्राउन प्रिंस मुझे एक दूध का कटोरा देते हैं और बोलते हैं ये जो दूध है काफ़ी गर्म है और बड़ा स्वादिष्ट है, इसे मैं पी लूँ। लेकिन मैंने सुना है कि बिल्लियाँ यदि मनुष्य के दिए हुआ दूध पीती हैं तो उनके पेट में दर्द होता है, लेकिन फिर भी मैं इसे ट्राई कर लेती हूँ, शायद ये टेस्ट में वाकई में बहुत अच्छा हो। बिल्ली को ये दूध पी के बड़ा अच्छा लगता है, उसे लगता है कि इससे ज़्यादा स्वादिष्ट दूध कहीं भी नहीं है। तभी एक अधिकारी आता है और बोलता है, मैजेस्टी मुझे क्षमा करें, यहाँ पर कोई आपसे मिलने आया है। क्राउन प्रिंस जल्दी ही बिल्ली को अपनी पॉकेट में डाल लेता है, लेकिन बिल्ली सोचती है कि सच में उसे इस तरह पॉकेट में डालने की ज़रूरत थी, कहीं और भी तो उसे छुपाया जा सकता था। तभी वह देखता है कि जो इंसान उससे मिलने आया वो कोई और नहीं, वो उनकी दूसरी माँ है जो उनसे मिलने आया माई है, माँ आई है, काउंटेस जिसे कहते हैं। काउंटेस बोलती है कि क्राउन प्रिंस थोड़ा मीट खाओ, मैंने इसे बनाया है और इसे जल्दी खाओ, ये ठंडा भी हो सकता है। मैंने सुना है कि आपको कल मेरा बना हुआ खाना काफ़ी पसंद आया, इसलिए आज मैंने इसे मीट को फिर से बनाया है। तभी कैट को याद आता है कि ये जो दूसरी माँ है ये बहुत अजीब है, ये कई तरह के जादू करती है। इसका कारण यह है कि यह अपने वश में क्राउन प्रिंस को करना चाहती है, जिससे कि वो उसकी सारी बातें सुने। तभी मैं सोचती हूँ कि यदि क्राउन प्रिंस इसकी ये सारी दी हुई चीज़ें खा लेगा तो इसके दिमाग में पता नहीं क्या ही असर पड़ेगा। मैं नहीं चाहती कि क्राउन प्रिंस ये खाना खाए, तो मैं क्राउन प्रिंस को कैसे रोक सकती हूँ। तभी मैं उसके हाथों को स्क्रैच करने लगती हूँ कि ये खाना किसी भी तरह मत खाओ। तब क्राउन प्रिंस कहते हैं कि आ, मेरी दूसरी माता, मुझे पता है कि मेरे खाने की किसी को चिंता नहीं है, तो आपको मेरे पिताजी ने भी नहीं भेजा होगा कि आप मुझे देखिए, और साथ ही मुझे भूख भी नहीं है, तो आप क्षमा करें, आप अपनी तशरीफ़ ले जाइए, मैं बहुत थक गया हूँ और आराम करना चाहता हूँ।